हाय जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? उम्मीद आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सभी का बहुत स्वागत है इस वीडियो में। आप सबको बताया है कि 2024 में बीएड सेकेंड ईयर के एग्जाम्स 29 जुलाई से निर्धारित की गई है। डेट शीट आ गया है, मंडे 29 जुलाई से आपका फर्स्ट पेपर है इवनिंग शिफ्ट में। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, आपको पता है पिछले 5-6 सालों में जितने भी सवाल पूछे गए हैं, जिस टॉपिक से पूछे गए हैं, उन सभी टॉपिक को हम यहाँ पे इकट्ठा कर लेते हैं और अब तक जितने सवाल पूछे गए हैं, किस टॉपिक से आए हैं, कैसे आए हैं, उसको ज़रा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो इस वीडियो में हम जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल है, क्वेश्चन, हम देखिए आंसर हम इसमें डिस्कस नहीं कर पाएंगे, आंसर के लिए 2-3 वीडियोस चाहिए, उसको उसकी पहली वीडियो आज आपको मिल जाएगी रात तक। लेकिन पहले इस वीडियो में कंप्लीट क्वेश्चंस, जितने भी सवाल अब तक पूछे गए हैं, जैसे जिस टॉपिक से पूछे गए, मैं आपको समझा देता हूं। आप बस इस टॉपिक को पढ़ के जाइए, बस इतना टॉपिक को पढ़ के जाइए और इन्हीं में से सवाल आपको आएगा। पिछले 5-6 सालों के पेपर का ये एनालिसिस होने वाला है। ज़्यादा बात नहीं करेंगे, सीधे आते हैं टॉपिक पे। अब आप पूछोगे कि सर वो कौन सा टॉपिक है। देखिए तीन कैटेगरीज में इसको डिवाइड कर देते हैं। पहले ये है कैटेगरी 1, कैटेगरी 1 कह लीजिए या कैटेगरी 1 है। ये ऐसा सवाल है दोस्तों कि बगैर इसके पेपर हो ही नहीं सकता और फिक्स सवाल है कि इसको आता है। और कैटेगरी 1 या कैटेगरी ए मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ कि ये वो सवाल है जिसको आपको पढ़ने की ज़रूरत है, जिसको लिटरली आपको समझना पड़ेगा, इसके कुछ मीनिंग, डेफिनेशंस, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर कुछ स्कोप आपको याद करना पड़ेगा। ये वो टॉपिक, इसको मैं अभी मैं वन बाई वन बताऊँगा। कैटेगरी 2 है दोस्तों, जिसको कुछ ना जो कुछ कॉन्सेप्चुअल सवाल होते हैं, जैसे इस तरीके से सी ए बी ई, कम से कम दो इसमें से आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। सवाल ये डालेगा कि सी ए बी क्या है, इसकी कार्यशैली पर प्रकाश डालिए। एन सी ई आर टी से आप क्या समझते हैं, एन सी ई आर टी के कार्य इसके उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। एन जी ओ से आप क्या समझते हैं, एन सी टी ई दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार रिपीट होता है, और यू जी सी। ये 5 टॉपिक है दोस्तों, इन पांचों को आपको पढ़ना है। बगैर इसके दोस्तों कम से कम दो सवाल इसमें से दो आपको आराम से मिलेंगे, दो सोलह नंबर आपको यहाँ से मिलेगा इसी टॉपिक से। कोई दो उठा के आपसे पूछ देते हैं कंफर्म। देखिए मैं वीडियोस अवेलेबल रहेगी, मैं भी अवेलेबल रहूँगा, बस 14 डेज के बाद आपके पेपर होने वाले हैं। तो आप देखिएगा कि C A B E, N C E R T, N G O या N C T, U G C, इन पांच में से, इसमें भी एन जी ओ से पूछता है, लेकिन चलो पांच में से कम से कम दो बार आ जाएगा कि आप इस पर प्रकाश डालिए, इसके कार्य के बारे में व्याख्या करिए, इसकी वर्किंग प्रिंसिपल्स, फंक्शंस क्या होते हैं, इसके बारे में प्रकाश डालना होता है। तो ये वहाँ से सवाल पूछे जाते हैं और यहाँ से 100% सवाल आपको मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा अभी सेक्शन ए हमने डिस्कस नहीं किया, सेक्शन ए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम वो डिस्कस करेंगे। सेक्शन, ये सेक्शन बी हो गया, ठीक है, ये सेक्शन बी का वो टॉपिक है जहाँ से आपको सवाल आने हैं। अब हम बात कर लेते हैं सेक्शन सी। देखो सेक्शन सी हमने इसको इसलिए रखा क्योंकि ये वो टॉपिक है दोस्तों जिसको आप पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं, आपने 6 7 8 9 10 में इसको डेफिनेटली पढ़ा होगा। तो ये क्या टॉपिक है दोस्तों, इसके बारे में अगर थोड़ा भी आप पढ़ लेंगे तो आप इसको डेफिनेटली लिख सकते हैं और यकीन मानिए यहाँ से भी आपके सवाल पूछे जाते हैं। सेक्शन सी के टॉपिक्स में डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक बार आपके सब्जेक्ट का नाम याद दिलाना चाहता हूँ। सब्जेक्ट का क्या नाम है?
सब्जेक्ट क्या है, शैक्षिक प्रशासन प्रबंधन और पर्यावरणीय शिक्षा, educational administration management and environmental, environmental studies आपके टॉपिक का हिस्सा है। अब यहाँ से पर्यावरण और पर्यावरणीय शिक्षा, ये सवाल जैसे मान लीजिए पर्यावरण शिक्षा क्यों जरूरी है, पर्यावरण शिक्षा क्या होता है, पर्यावरण से आप क्या समझते हैं, पर्यावरण को प्रदूषण करने वाले कारक, ये ऐसा टॉपिक है जिसको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप आसानी से लिख सकते हैं। प्रदूषण, योग, दोस्तों योग भी वह सवाल है जो कि पूछा गया है, आठ आठ नंबर में पूछा जाता है, ठीक है। स्वास्थ्य शिक्षा क्या होता है, संतुलित आहार जिसको हम बैलेंस डाइट कहते हैं, स्वच्छता जिसे हाइजीन, संक्रामक रोग इन्फेक्शियस डिजीज, समय सारणी, जनसंख्या, पाठ्य सहगामी क्रियाएं। इसमें तीन ऐसे टॉपिक है जिसको हम एक बार देखते हैं कि वो कवा कैसे सवाल बनते हैं। पहला दोस्तों पाठ्य सहगामी क्रियाएं, को करिकुलर एक्टिविटीज। सवाल आपसे ये पूछ देगा कि को करिकुलर एक्टिविटीज, पाठ्य सहगामी क्रियाओं से आप क्या समझते हैं, पाठ्यक्रम में इसके होने की आवश्यकता या पाठ्यक्रम में इसके होने का उद्देश्य या पाठ्यक्रम पाठ्य सहगामी क्रियाओं का महत्व, इस तरीके से सवाल पूछ देगा। समय सारणी दोस्तों, समय सारणी के महत्व और समय सारणी निर्माण के सिद्धांत, इस तरीके से सवाल पूछते हैं। बाकी ये दोस्तों संक्रामक रोग, जनसंख्या, ये वो टॉपिक है जिसको आप आसानी से लिख सकते हैं। अब आपको ये लगेगा कि ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, जी नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये जो मैं आपको टॉपिक दिखा रहा हूँ ना, कम से कम ये 25 नंबर का वेटेज रखते हैं और आएंगे आपके एग्जाम में आएंगे, ऐसा नहीं कि ये नॉर्मल टॉपिक है, ये आएंगे। तो अभी अभी तक आपने देखा कि ये वो टॉपिक है जो आप आसानी से लिख सकते हैं। तो अगर आप बिल्कुल भी ना पढ़ के जाएं, थोड़ा बहुत भी ध्यान दें, तब भी कम से कम आप पचास पच्चीस नंबर के सवाल आप आसानी से कर सकते हैं और कंफर्म ये जो सवाल हैं वो आपके आएंगे, ठीक है। आप इसका पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, बहुत अच्छा। अब ये यहाँ से वह सवाल आएंगे। हमने सेक्शन बी को डिस्कस किया था, सेक्शन सी में एक बार आप फिर से रिपीट कर देता हूँ। इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के बारे में, पॉल्यूशन, प्रदूषण, योग, योग का अर्थ, योग का महत्व, योग की परिभाषा, इस तरीके से। स्वास्थ्य शिक्षा, बैलेंस डाइट जिसको हम संतुलित आहार कहते हैं, hygiene, infectious disease, time table और को करिकुलम एक्टिविटी, इसको मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानता, मानता हूँ क्योंकि ये कई बार पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आते हैं सेक्शन ए जिसको मैंने कहा था जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये वो पॉइंट है दोस्तों जिसको आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें क्या पूछता है एक बार देख लेते हैं। और ये तो फिक्स क्वेश्चन, जैसे शैक्षिक प्रशासन, शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत और शैक्षिक प्रशासन के क्षेत्र, दो ही सवाल है और आएगा। कभी कभी इसको पी ओ एस डी, मैंने आपको हमेशा बताया, post C O R B, post carb करके पूछ देता है, ठीक है। सेम चीज़ है, पोस्ट कार्ब या शैक्षिक प्रशासन के क्षेत्र पूछ दे, इस तरीके से पूछ देगा और आपसे ये पूछा जाता है। इसमें बिना किसी डाउट के दोस्तों शैक्षिक प्रशासन, शैक्षिक प्रबंधन सवाल आपसे पूछता है, आएगा, ठीक है, जरूर आएगा। स्कूल प्रशासन और स्कूल बजट, स्कूल प्रशासन, सॉरी स्कूल प्रशासन नहीं, स्कूल प्रबंधन कह दीजिए, ठीक है। विद्यालय प्रबंधन, स्कूल मैनेजमेंट, विद्यालय प्रबंधन और विद्यालय बजट से भी सवाल आपसे पूछा जाता है, ठीक है। आपने जब पेपर देंगे तो आपको पता है ना, जैसे मान लीजिए पहला इसमें शैक्षिक प्रशासन, शैक्षिक प्रबंधन अथवा करके आएगा, आएगा ही आएगा। क्वेश्चन नंबर टू, स्कूल प्रबंधन, स्कूल बजट या प्रधानाध्यापक के कार्य या प्रधानाध्यापक के गुण, ठीक है, प्रधानाध्यापक के कार्य या प्रधानाध्यापक के गुण, इस तरीके से आपको दूसरे नंबर। तीसरे दोस्तों में, तीसरे में आपको मिल जाएगा राज्य सरकार की संरचना या केंद्र सरकार की शैक्षिक संरचना, सेंट्रल, सेंट्रल गवर्नमेंट की एजुकेशन बॉडीज और स्टेट गवर्नमेंट की एजुकेशन बॉडी, इन दोनों में से दोनों आएगा, कोई ना कोई आपको एक तो जरूर आएगा। समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूँ? अब यहाँ पे तीन देखिए, एक दो तीन हो गया, ठीक। अब चार और पाँच क्या है, चार और पाँच में तो दोस्तों यही है, चार और पाँच में से आपको यहाँ से आ जाएगा, इनमें से कोई दो दे दे चार में, और पांचवें में इनमें से कोई दो दे दे। समझ में आ गई? इसी तरीके से सवाल बनेगा आपका, इसी तरीके से क्वेश्चन पेपर आएगा। तो ये वो टॉपिक है जिसको आपको पढ़ना है, शैक्षिक प्रशासन, शैक्षिक प्रबंधन, स्कूल प्रशासन, स्कूल प्रबंधन, प्रधानाध्यापक के कार्य क्या होते हैं, प्रधानाध्यापक की गुण क्या होते हैं, क्वालिटीज़ क्या होते हैं, what are the qualities of the headmaster, what are the functions of the headmaster. दो सवाल, राज्य सरकार की शैक्षिक संरचना और केंद्र सरकार की शैक्षिक संरचना, एजुकेशनल बॉडीज या educational structure of state government, educational structure of the central government, ठीक है। शिक्षा मंत्रालय से भी सवाल आता है, ऐसी बात नहीं है, बट इसको मैं थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंस दूँ, हाँ आता है, इसको भी हमें पढ़ना है। तो समझ में आ गई दोस्तों, इसी तरीके से सवाल आपका बनेगा। यही वो सारे टॉपिक है, यही वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पढ़ना है। फटाफट से दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मुझे क्रॉप कर देंगे, I know मुझे, अच्छा मैं खुद हट जाता हूँ भाई, इतनी तो शर्म मुझे है कि मैं खुद हट जाता हूँ। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, डन, स्क्रीनशॉट हो गया। चलो हाँ जी, इसका स्क्रीनशॉट, चलो पहले साफ कर दूँ भाई, ठीक है ठीक है, मैं मैं खुद तो हट गया हूँ, बट इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। ओके स्क्रीनशॉट डन, इसका स्क्रीनशॉट, इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले लो। वेट वेट वेट, अभी कहाँ thank you जा रहे हो, एक सेकंड एक सेकंड, अच्छा चलो मैं आ, एक सेकंड, हाँ जी वेट वेट, हाँ ओके डन, स्क्रीनशॉट हो गया। चलिए अब मैं आ जाऊँ, चलो मैं आ जाता हूँ, ठीक है, thank you so much, मैं आ गया। हाँ मतलब आप लोगों ने कहा कि मैं चला जाऊँ। अब थोड़ी सी आपसे बात करूँगा लाइटर नोट पे, बिना टेंशन के, ठीक है, पढ़ेंगे, don't worry, मैं हूँ आपके साथ, I am I am with you. मैंने जैसा आपको बताया क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री, वन तो नहीं रहेगा, वन तो केवल Sec-A रहता है, राइट। आप जाओगे जब एग्जाम में तो वन के क्वेश्चन नंबर Sec-A रहता है जो एक एक नंबर में, दो, अरे भाई क्या गया, हाँ टू थ्री फोर फाइव सिक्स यहाँ रहेगा सेक्शन बी में, और उसके बाद seven eight nine ten section C में रहता है। अब यहाँ पे आपके दो सवाल दिए रहेंगे और करके, यहाँ दो सवाल दिए रहेंगे और करके, यहाँ दो सवाल दिए रहेंगे, यहाँ दो सवाल दिए रहेंगे, यहाँ दो सवाल, ठीक है। अब पाँच और छः, पाँच और छः फिक्स है भाई आपका, ये ले लो, या तो इसमें से कोई दो देगा या इसमें से कोई दो देगा, समझ में आ गई बात, इसमें कोई टेंशन नहीं है। दो सेकंड नंबर में शैक्षिक प्रशासन, शैक्षिक प्रबंधन, इन्हीं में से एक सवाल आपको देखने को मिलेगा। अगर आप थर्ड की बात करें, थर्ड नंबर में दो जो सवाल पूछे जाते हैं, उन थर्ड नंबर की बात करें तो उन थर्ड नंबर में आपसे स्कूल प्रबंधन, स्कूल प्रशासन या प्रधानाध्यापक के कार्य, इस तरीके के कुछ सवाल पूछ देगा। फोर्थ में बात करें तो केंद्र सरकार, शैक्षिक, इस तरीके से कोई सवाल पूछ, तो ये वो टॉपिक है। अच्छा ये भी हो सकता है, ऐसा पेपर मैं सेट नहीं कर रहा हूँ, ये भी हो सकता है कि ये जो इनका सीक्वेंस हो वो ऊपर नीचे हो जाए, कि आ, संरचना को वन में डाल दे, लेकिन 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 बाबू ये वो सवाल है जो आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो ये पिछले पाँच छः सालों का कंप्लीट पेपर एनालिसिस है, मेरे पास पूरा अनसॉल्व है, मैंने अगर मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर किया है, आपको चाहिएगा मैं WhatsApp group पे भी भेज दूंगा। थोड़ा सा इंस्टाग्राम पे मैं कम रिप्लाई कर पा रहा हूँ, आप मेरी सिचुएशन को समझिए, मेरी अपनी भी जॉब है, अपनी भी पर्सनल लाइफ है, अपनी भी लाइफ है, उसमें से समय निकाल के पीडीएफ बनाना, वीडियो बनाना, इस तरीके से थोड़ा समय लगता है। तो मैं फिर भी कोशिश करता हूँ कि मैं आपको रिप्लाई कर सकूँ। अगर आप इंस्टाग्राम पे मुझसे मैसेज करते हैं तो मुझे ऐसे मैसेज करिएगा कि सर ये काम है। अब आप हाय और हेलो लिखते हैं तो मैं वहाँ रिप्लाई नहीं कर पाता, आप डायरेक्ट वहाँ पे लिखिएगा कि ये चाहिए, मैं मैं कोशिश करूँगा कि वहाँ पे दे सकूँ। इंस्टाग्राम पे पीडीएफ नहीं शेयर किया जाता है तो प्लीज़ मुझे वहाँ मत मांगिएगा। टेलीग्राम पे आप आइए, वहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल है आपके लिए। तो चलिए कोई बात नहीं, आ, मैं थोड़ी सी लाइटर नोट पे बात करना चाहता था कि टेंशन नहीं लेना है, अपने पास फोर्टीन डेज है ना, that is enough enough for you. तो अगर अभी अभी से भी आप मेहनत करेंगे बहुत आसानी से कर लेंगे और अच्छे से कर लेंगे और हम कर लेंगे, ठीक है, इतना घबराने की बात नहीं है। आप एक काम करिएगा, अगर आप मेरे वीडियोस का इंतज़ार कर रहे हैं, इंतज़ार करिए, लेकिन कम से कम ये टॉपिक तो आप क्लियर कर लीजिए। सेक्शन सी का ये जो टॉपिक था, पर्यावरण, प्रदूषण, योग, ये तो आप क्लियर कर लीजिए प्लीज़, कर लेंगे। अगर आप ये कर लीजिए तो मेरे लिए बहुत हेल्प हो जाएगा। मैं आप आपको बताऊंगा यहाँ से शैक्षिक प्रशासन, विद्यालय, स्कूल बजट, ये सारी चीज़ों टॉपिक में आज शाम को ये एक लेके आऊँगा। मुश्किल ब मुश्किल तीन से चार वीडियोस में कंप्लीट हो जाएगा, इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। तो चलिए बहुत बात हो गई, बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। रिलैक्स, हाँ जस्ट रिलैक्स, रिलैक्स, क्या हुआ इतना भी, इतना भी क्या है, ठीक है ना, बस कूल, हाँ बस रिलैक्स। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक आप अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमारा साथ बना रहेगा ऐसे ही। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। एक चीज़ मुझे नहीं लगता कहने की ज़रूरत है कि अगर आपको पसंद आई वीडियो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में राय, प्रतिक्रियाएं, शिकायत, सुझाव, सलाह, जो भी आपकी बात हो फीडबैक के तौर पे आप मुझे दे सकते हैं। शेयर कर लीजिएगा अपने कॉलेज ग्रुप में, ये तो इंपॉर्टेंट है भाई, इसको कर दीजिएगा, इसको आप कॉलेज ग्रुप में डाल दीजिएगा। ओके, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, जुड़े रहिए चैनल से, सपोर्ट करिए। थोड़े दिन और आप हमारे साथ हैं, फिर आपका सेकेंड ईयर का पेपर ख़त्म हो जाएगा, फिर आप हमें भूल जाएंगे और हम यही वीडियोस बनाते रहेंगे, आपका इंतज़ार करते रहेंगे। तो चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में। सेक्शन ए का शैक्षिक प्रशासन, विद्यालय बजट, विद्यालय प्रबंधन के उद्देश्य, विद्यालय प्रबंधन के कार्य, प्रधानाचार्य के, के कार्य, उनकी उनकी क्वालिटीज़, इन सारे टॉपिक के साथ आएंगे। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए। Okay, see you, bye bye.